हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का club ias aspirant channel पर स्वागत है। अगर आप सभी डेली टॉप 50 क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप मेरे साथ डेली दोपहर 12 बजे हमारे YouTube channel club ias aspirant पर लाइव सेशन में जुड़ सकते हैं। दोस्तों, हम आधुनिक भारत से टॉपिक वाइज क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं, जिसमें आज का टॉपिक है 19वीं सदी के धार्मिक व सामाजिक आंदोलन। दोस्तों, अपने सभी क्लब मेंबर का टारगेट है दस हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट करने का। तो दोस्तों, ये तभी हो सकता है जब आप सभी लोगों का फुल्ली सपोर्ट रहेगा। तो दोस्तों, अपना सपोर्ट बनाए रखें और अपने इस टारगेट को कंप्लीट करने में पूरा सहयोग करें। चलिए दोस्तों, हम अपने क्वेश्चंस पर आते हैं। पहला question, servants of India society की स्थापना किसने की थी? Option A Madan Mohan Malviya, option B Sarojini Naidu, option C justice Ranade, option D Gopal Krishna Gokhale. तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी, यानी कि गोपाल कृष्ण गोखले ने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा राम मोहन राय ने निम्न में किसका विरोध नहीं किया था? ऑप्शन ए बाल विवाह, ऑप्शन बी सती प्रथा, ऑप्शन सी पाश्चात्य शिक्षा, ऑप्शन डी मूर्ति पूजा। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, यानी कि पाश्चात्य शिक्षा का विरोध राजा राम मोहन राय ने नहीं किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय धर्मों की संसद से किसका नाम जुड़ा है? Option A Swami Dayanand Saraswati, option B Ramakrishna Paramahansa, option C Swami Vivekananda, option D Raja Ram Mohan Roy. तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, यानी कि स्वामी विवेकानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृति का जनक कहलाता है? Option A Vivekananda, option B Ram Mohan Roy, option C Rabindranath Tagore, option D Dayanand Saraswati. तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, यानी कि राम मोहन राय भारतीय जागृति के जनक कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ऑप्शन ए, सन अठारह सौ उनतीस में विलियम बेंटिक ने सती प्रथा को कानून द्वारा अपराध घोषित कर दिया। ऑप्शन बी, सन 1856 में सरकार ने कानून बनाया बनाया जिसके अनुसार हिंदू विधवाएं पुनर्विवाह कर सकती थी। ऑप्शन सी, सन 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा आर्य समाज की स्थापना की गई। ऑप्शन डी, राजा राम मोहन राय सती प्रथा के समर्थक थे। तो दोस्तों, इसमें हमें गलत कथन का चुनाव करना है। तो दोस्तों, ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। इसमें जो दिया है कि राजा राम मोहन राय सती प्रथा के समर्थक थे, तो ये गलत है, सती प्रथा के समर्थक नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमेलित कीजिए। तो दोस्तों, हमें इसको सुमेलित करना है। तो प्रार्थना प्रार्थना समाज की स्थापना दोस्तों महादेव गोविंद रानाडे ने की थी। रामकृष्ण रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की थी। सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले ने की थी। और लास्ट है Mohammedan Anglo Oriental College Aligarh की स्थापना सर सैयद अहमद खान ने की थी। तो दोस्तों, इस अकॉर्डिंग ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है।
चलिए दोस्तों, हम अपने अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो दोस्तों इसमें जो दिया प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज की स्थापना महादेव गोविंद रानडे ने की थी, ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने और आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने, रामकृष्ण मिशन की स्थापना विवेकानंद ने की थी। तो दोस्तों इस अकॉर्डिंग ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय किसे है? Option A Ramakrishna Paramahamsa, option B Ramanuj, option C Swami Dayanand Saraswati, option D Swami Vivekananda. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कि स्वामी दयानंद सरस्वती। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके द्वारा मंदिरों में प्रवेश के अधिकार की मांग की प्रस्तुति के कारण 1899 में तिरुनेलवेली में भयंकर दंगे हुए थे? Option A Okkaliga, option B Nadar, option C Mahar, option D Pali. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि नाडार। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता है? दोबारा क्वेश्चन को पढ़ देते हैं, महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता था? Option A M G Ranade, option B Gopal Krishna Gokhale, option C Pandit Ramabai, option D Gopal Hari Deshmukh. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी यानी कि गोपाल हरि देशमुख को लोकहितवादी कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन आत्मीय सभा के संस्थापक थे? Option A Raja Ram Mohan Roy, option B Swami Dayanand Saraswati, option C Swami Vivekananda, option D Swami sorry option D Aurobindo Ghosh. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए यानी कि Raja Ram Mohan Roy. Next question, Ramakrishna Mission की स्थापना किसने की थी? Option A Ramakrishna Paramahamsa, option B M M N M N Das Gupta, option C Swami Vivekananda, option D Swami Ranganath Nand. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस वर्ष की थी? ऑप्शन ए अठारह सौ इकसठ, ऑप्शन बी अठारह सौ इक्यानवे, ऑप्शन सी अठारह सौ तिरानवे, ऑप्शन डी अठारह सौ सत्तानवे। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी यानी कि अठारह सौ सत्तानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन, उसका प्रधान संबल था सामाजिक और धार्मिक सुधार। उसने सामाजिक बुराइयों के निराकरण के लिए विधान निर्माण का सहारा लिया और बाल विवाह, पर्दा प्रथा के उन्मूलन के लिए अविराम परिश्रम किया। सामाजिक समस्याओं पर राष्ट्रीय स्तर पर विचार विमर्श को प्रोत्साहित करने हेतु उसने भारतीय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन का उद्घाटन किया, जिसके अधिवेशन बहुत वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ साथ होते रहे। इस उदाहरण में संकेतित व्यक्ति हैं option A Ishwar Chandra Vidyasagar, option B Behramji ऑप्शन, ऑप्शन बी है Behramji Merwanji Malabari, option C Maha, Mahadev Govind Ranade, option D doctor Bhimrao Ambedkar. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कि महादेव गोविंद रानाडे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस वर्ग को सर्वप्रथम पश्चिमी सभ्यता ने प्रभावित किया? ऑप्शन ए कुलीन जमींदार, ऑप्शन बी नवीन धनवान व्यापारी, ऑप्शन सी शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग, ऑप्शन डी शिक्षित मुसलमान। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कि शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि थे। Option A Ramakrishna Paramahansa, option B Swami Vivekananda, option C Bankim Chandra Chatterjee, option D Raja Ram Mohan Roy. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि Swami Vivekananda. Next question, M C Setalvad, B N Rao तथा अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर प्रख्यात सदस्य थे। ऑप्शन ए स्वराज पार्टी के, option B all Indian national liberal liberal federation के, option C Madras labour union के, option D servants of India society के। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी यानी कि सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के M, M C Setalvad, B N Rao तथा अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर प्रख्यात सदस्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों इसमें दिया है एन ए पांडुरंग, तो इसका सम-, संबंध है प्रार्थना समाज से। दयानंद सर-, दयानंद, दयानंद सरस्वती का दिया आर्य समाज से, ये भी सही है। राजा राम मोहन का, राजा राम मोहन राय का इसमें दिया है आदि ब्रह्म समाज, तो दोस्तों ये गलत है, आदि ब्रह्म समाज से संबंधित नहीं थे राजा राम मोहन राय, बल्कि केशव चंद्र सेन आर्य आदि ब्रह्म समाज से संबंधित थे। तो दोस्तों इस अकॉर्डिंग ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर था, सही उत्तर है। इसमें दिया है सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन सी इसमें राजा राम मोहन राय आदि ब्रह्म समाज से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर चयन कीजिए। तो सूची फर्स्ट में दोस्तों दिया है आ, मतलब कि समाज सुधारक के नाम दिए हैं और उन्होंने उनके क्या विचारधाराएं थी वो सूची सेकंड में दिया है। तो चलिए दोस्तों हम मिलान करते हैं। राजा राम मोहन राय, तो दोस्तों राजा राम मोहन राय का विचार था, एक मिनट इसको ऊपर कर देते हैं। राजा राम मोहन राय का विचार था कि यह कहा, राजा राम मोहन राय ने कहा था कि हिंदू धर्म का शुद्धतम रूप उपनिषदों में निहित है, ठीक है। तो इसका ए से फोर से मिलान होगा। और केशव चंद्र सेन, केशव चंद्र सेन का जो है कहना था कि ब्रह्मवाद को विश्व धर्म बनाना चाहिए, तो दोस्तों बी का वन से मिलान होगा। और सी जो इसमें दयानंद सरस्वती दिए हैं, दयानंद सरस्वती का मानना था दोस्तों कि हिंदू धर्म की पहचान वेदों में संस्थापित धर्म से की, तो दयानंद सरस्वती ने हिंदू धर्म की पहचान वेदों में संस्थापित धर्म से की। तो और जो लास्ट दिया है रामकृष्ण परमहंस, तो रामकृष्ण परमहंस इस, इन्होंने जोर दिया था कि ईश्वर तक पहुंचने के कई मार्ग हो सकते हैं। तो दोस्तों इस अकॉर्डिंग ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस व्यक्ति ने सर्वप्रथम स्वराज्य शब्द का प्रयोग किया और हिंदू, सॉरी, हिंदी को राष्ट्रभाषा माना? Option A Raja Ram Mohan Roy, option B Swami Dayanand, option C Swami Vivekananda, option D Bal, Bal Gangadhar Tilak. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि स्वामी दयानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित है। Option A Brahmo Samaj, option B Arya Samaj, option C Prarthana Samaj, option D Bahujan Samaj. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि आर्य समाज। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रह्म समाज का सिद्धांत आधारित है। ऑप्शन ए नास्तिकता पर, ऑप्शन बी अद्वैतवाद पर, ऑप्शन सी एक देववाद पर, ऑप्शन डी बहुदेववाद पर। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कि एक देववाद पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल विवाह प्रथा को नियंत्रित करने हेतु 1872 के सिविल मैरिज एक्ट ने लड़कियों के विवाह की न्यूनतम आयु न्यूनतम आयु निर्धारित किया। ऑप्शन ए 14 वर्ष, ऑप्शन बी 18 वर्ष, ऑप्शन सी 16 वर्ष, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए यानी कि 14 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1856 में निम्नलिखित कानून पारित हुआ। चार पॉइंट्स हैं। पहला है धार्मिक असुविधा कानून, दूसरा सती निषेध रेगुलेशन, तीसरा हिंदू या हिंदू विधवा पुनर्विवाह कानून, चौथा राज हड़पने का सिद्धांत। तो दोस्तों हमें इसमें बताने कि 1856 में कौन से कानून पारित हुए थे। तो ये जो चारों पॉइंट्स थे उनमें से हमें चूज करके बताना है। तो दोस्तों हिंदू विधवा हिंदू विधवा पुनर्विवाह और दोस्तों राज्य को हड़पने की जो सिद्धांत है वो ये दोनों मतलब कि तीसरा और चौथा 1856 में कानून पारित हुआ था। तो दोस्तों इस अकॉर्डिंग ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है, यानी कि 1856 में हिंदू विधवा पुनर्विवाह कानून और राज्य हड़पने का सिद्धांत पारित हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है आर्य समाज की स्थापना 1835 में हुई थी। दूसरा, लाला लाजपत राय ने आर्य समाज के उस आग्रह का विरोध किया था जो उसके अपने समाज सुधार कार्यक्रमों के समर्थन में वेदों को आप्त प्रमाण मानने को ले, लेकर आ, सॉरी वेदों को आप्त प्रमाण मानने को लेकर था। तीसरा जो दिया इसमें कथन दोस्तों कि केशव चंद्र सेन के नेतृत्व में ब्रह्म समाज ब्रह्म समाज ने नारी शिक्षा के लिए आंदोलन चलाया था। चौथा, विनोबा भावे ने शरणार्थियों में काम करने के लिए सर्वोदय समाज की स्थापना की थी। तो दोस्तों इसमें हमें सही कथन का चुनाव करना है। तो दोस्तों इसमें जो पहला कथन दिया है कि आर्य समाज की स्थापना 1835 में हुई थी, तो दोस्तों ये गलत है, 1835 में नहीं बल्कि 1875 में हुई थी, तो इस अकॉर्डिंग ये गलत है। और दूसरा कथन जो दिया दोस्तों कि लाला लाजपत राय ने आर्य समाज के उस आग्रह का विरोध किया था जो उसके अपने समाज सुधार कार्यक्रमों के समर्थन में वेदों को आप्त प्रमाण मानने को लेकर था। तो दोस्तों ये कथन गलत है, यानी कि पहला और दूसरा कथन गलत है। तीसरा जो दिया कि केशव चंद्र सेन के नेतृत्व में ब्रह्म समाज ने नारी शिक्षा के लिए आंदोलन चलाया था, तो ये तीसरा कथन सही है। और चौथा जो दिया है इसमें कि विनोबा भावे ने शरणार्थियों में काम करने के लिए सर्वोदय समाज की स्थापना की थी, तो दोस्तों चौथा कथन भी सही है। तो इस अकॉर्डिंग दोस्तों ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? Option A Haridas Swami, option B Shivdayal Sahab, option C Shiv Narayan Agnihotri, option D Swami Shraddhanand. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि शिवदयाल साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन, शारदा एक्ट संबंधित था। ऑप्शन ए बाल विवाह प्रतिबंध से, ऑप्शन बी अंतरजातीय विवाह प्रतिबंध से, ऑप्शन सी विधवा विवाह प्रतिबंध से, ऑप्शन डी जनजातीय विवाह प्रतिबंध से। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए यानी कि बाल विवाह प्रतिबंध से। नेक्स्ट क्वेश्चन, देव समाज का संस्थापक निम्न में से कौन था? Option A Vallabh Bhai Patel, option B Dadabhai Naoroji, option C Shiv Narayan Agnihotri, option D Ramakrishna Paramahamsa. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कि शिव नारायण अग्निहोत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोस्तों इसको हमें मिलान करना है कि आ, किस समाज या किस संस्था की स्थापना कहाँ पे हुई थी। तो दोस्तों चलिए मिलान करते हैं। ब्रह्म समाज की स्थापना दोस्तों कलकत्ता में हुई थी। मानव धर्म सभा, मानव धर्म सभा की स्थापना सूरत में हुई थी। आर्य समाज की स्थापना दोस्तों बम्बई में हुई थी और नदवा उल उलमा की स्थापना लखनऊ में हुई थी। तो दोस्तों इस अकॉर्डिंग ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। उसने सॉरी किसने कहा कि यदि भगवान अस्पृश्यता को सहन करते हैं तो मैं उन्हें कभी भगवान नहीं मानूंगा? Option A doctor Bhimrao Ambedkar, option B Bal Gangadhar Tilak, option C Lala Lajpat Rai, option D Mahatma Gandhi. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज का प्रार्थना समाज का मुख्य संचालक कौन था? Option A R G Bhandarkar, option B M G Ranade, option C Pandit Ramabai, option D Gopal Ganesh Agarkar. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि M G Ranade, Mahadev Govind Ranade. Next question, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए भारतीय ब्रह्म समाज, इसमें दिया है राजा राम मोहन राय। तत्व बोधनी बोधनी सभा, दोस्तों इसमें कौन सुमेलित है, सही सुमेलित है, हमको ये बताना है। दोस्तों इसमें जो ऑप्शन ए दिया है कि भारतीय ब्रह्म समाज, इसमें दिया है राजा राम मोहन राय, तो दोस्तों ये गलत है। इस भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना केशव चंद्र सेन ने की थी। तत्वबोधिनी सभा, इसमें दिया है केशव चंद्र सेन, तो दोस्तों ये गलत है। तत्वबोधिनी सभा की स्थापना देवेंद्रनाथ टैगोर ने किया था। और सत्य शोधक समाज, इसमें दिया है देवेंद्रनाथ टैगोर, तो दोस्तों ये भी गलत है, तीसरा ऑप्शन भी, क्योंकि सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले ने किया था। और लास्ट जो दिया है कि the servants of India society की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले, तो दोस्तों ये ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है, यानी कि the servant of India society की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पुनर्जागरण आंदोलन का अग्रणी दूत था। Option A Debendranath Tagore, option B Keshav Chandra Sen, option C Ishwar Chandra Vidyasagar, option D Ram Mohan Roy. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी यानी कि राम मोहन राय। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई। ऑप्शन ए अठारह सौ सोलह, सॉरी अठारह सौ सोलह में, ऑप्शन बी 1820 में, ऑप्शन सी 1828 में, ऑप्शन डी 1830 में। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कि 1828 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्यार्थ प्रकाश की रचना की गई थी। ऑप्शन ए राजा राम मोहन राय द्वारा, ऑप्शन बी महात्मा गांधी द्वारा, ऑप्शन सी स्वामी विवेकानंद द्वारा, ऑप्शन डी स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी यानी कि स्वामी दयानंद सरस्वती, सरस्वती द्वारा सत्यार्थ प्रकाश की रचना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसने कहा था अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन्न नहीं है? ऑप्शन A Lokmanya Tilak, option B Swami Vivekananda, option C Swami Dayanand, option D Rabindranath Tagore. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा था कि अच्छा शासन स्वशासन का स्थानपत्र नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शारदा मणि कौन थी? ऑप्शन ए राजा राम मोहन राय की पत्नी, ऑप्शन बी रामकृष्ण परमहंस की पत्नी, और बाकी दो ऑप्शन दोस्तों कट हो गए हैं, इसके लिए सॉरी, लेकिन इस प्रश्न का सही उत्तर है शारदा मणि कौन थी? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है और दोस्तों ऑप्शन बी यानी कि रामकृष्ण परमहंस की पत्नी। चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। निम्न में से कौन भारत का मार्टिन लूथर कहलाता है? Option A Swami Dayanand Saraswati, option B Raja Ram Mohan Roy, option C Swami Vivekananda, option D Swami Shraddhanand. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए यानी कि स्वामी दयानंद सरस्वती भारत के मार्टिन लूथर कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19वीं शताब्दी के धर्म एवं समाज सुधार आंदोलनों ने जनसंख्या ने जनसंख्या के किस वर्ग को मुख्यतः आकर्षित किया? पहला पॉइंट है बुद्धिजीवी, दूसरा नगरीय उच्च जातीय, तीसरा निर्धन सर्वसाधारण, चौथा उदार रजवाड़े वर्ग। तो दोस्तों इसमें हमें बताना है कि उन्नीसवीं शताब्दी में, उन्नीसवीं शताब्दी के धर्म एवं समाज सुधारक आंदोलन ने जनसंख्या के किस वर्ग को मुख्यतः आकर्षित किया था? तो दोस्तों बुद्धिजीवी वर्ग, नगरीय उच्च जातियां और उदार रजवाड़े, इन तीनों को प्रभावित किया था। तो दोस्तों इस अकॉर्डिंग ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा राम मोहन राय की समाधि है। ऑप्शन ए कोलकाता में, ऑप्शन बी पटना में, ऑप्शन सी ब्रिस्टल इंग्लैंड में, ऑप्शन डी कनाडा में। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कि ब्रिस्टल इंग्लैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित को कालानुक्रम में रखिए। पहला दिया है तुलसीदास, दूसरा राजा राम मोहन राय, तीसरा स्वामी विवेकानंद, चौथा दयानंद सरस्वती। तो दोस्तों हम इसे कालक्रम क्रम के अनुसार रखें तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। पहले नंबर पे तुलसीदास, दूसरे राजा राम मोहन राय और तीसरे पे दयानंद सरस्वती, उसके बाद फिर चौथे लास्ट आएंगे स्वामी विवेकानंद। चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अठारह सौ तिरालीस के एक्ट फाइव ने किस बात को गैर कानूनी बना दिया? ऑप्शन ए बाल विवाह, ऑप्शन बी शिशु हत्या, ऑप्शन सी सती, ऑप्शन डी गुलामी। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी यानी कि गुलामी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसको भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता, पिता कहा जाता है? Option A Raja Ram Mohan Roy, option B Dayanand Saraswati, option C Swami Vivekananda, option D Ramakrishna Paramahansa. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए यानी कि राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में नारी आंदोलन इनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुआ। Option A Padmabai Ranade, option B Annie Besant, option C Sarojini Naidu, option D Jyotiba Phule. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी यानी कि ज्योतिबा फुले। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। पहला कथन है ब्रह्म समाज एकेश्वरवाद का समर्थन करता था। दूसरा, आर्य समाज ने शिक्षा के विकास में योगदान दिया। तीसरा, रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की। तो दोस्तों इसमें बताना है कौन सा सही कथन है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए यानी कि तीनों ही कथन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक थे। Option A Debendranath Tagore, option B Ishwarchandra Vidyasagar, option C Keshavchandra Sen, option D Raja Ram Mohan Roy. तो दोस्तों भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक केशवचंद्र सेन थे। तो दोस्तों ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह बंगाली नेता कौन था जिसने सामाजिक धार्मिक सुधारों का विरोध किया और रूढ़िवादिता का समर्थन किया? Option A Radhakant Dev, option B Nimit Sadhan Bose, option C Hemchandra Biswas, option D Hemchandra Hemchandra Dey. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए यानी कि राधाकांत देव। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन और आर्य समाज में क्या समानता थी? ऑप्शन ए तीनों ही राजनीतिक उद्देश्यों के लिए नहीं, राज्य राजनीतिक उद्देश्यों के लिए नहीं बने, लेकिन तीनों ने ही देशभक्ति की भावना के विकास में सहायता दी। ऑप्शन बी तीनों ही संगठनों का प्रादुर्भाव बंगाल में हुआ। ऑप्शन सी तीनों ही संगठनों के संस्थापक की शिक्षा इंग्लैंड में हुई। ऑप्शन डी तीनों ही संगठनों के संस्थापकों ने राजनीति में सक्रिय भाग लिया। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए यानी कि ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन और आर्य समाज तीनों की राजनीतिक उद्देश्यों के लिए नहीं बने थे, तीनों ही राजनीतिक उद्देश्यों के लिए नहीं बने थे, लेकिन तीनों ने ही देशभक्ति की भावना के विकास में सहायता दी। तो दोस्तों इस अकॉर्डिंग ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित प्रथम संस्था थी। Option A Brahmo Samaj, option B Atmiya Sabha, option C Brahma Sabha, option D Tattvabodhini Sabha. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि आत्मीय सभा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर किसे माना जाता है? Option A M K Gandhi, option B Raja Ram Mohan Roy, option C Rabindranath Tagore, option D Dayanand Saraswati. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि राम मोहन राय को भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्य समाज की स्थापना का वर्ष है। ऑप्शन ए अठारह सौ पैंसठ, ऑप्शन बी अठारह सौ सत्तर, ऑप्शन सी अठारह सौ पचहत्तर, ऑप्शन डी अठारह सौ अस्सी। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कि अठारह सौ पचहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित संगठनों में से किसने शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया? Option A Arya Samaj, option B Brahmo Samaj, option C Dev Dev Samaj, option D Prarthana Samaj. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए यानी कि आर्य, आर्य समाज। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना की थी? ऑप्शन ए आत्माराम, आत्माराम पांडुरंग ने, ऑप्शन बी ज्योतिबा फुले ने, ऑप्शन सी एम जी चंद्रकांत ने, ऑप्शन डी एम जी रानाडे ने। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए यानी कि आत्माराम, आत्माराम पांडुरंग ने महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुजन समाज का संस्थापक कौन था? Option A Shri Narayan Guru, option B Mukund Rao Patil, option C doctor Bhimrao Ambedkar, option D B R Shinde. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि मुकुंद राव पाटिल ने बहुजन समाज का बहुजन समाज के संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में थियोसॉफिकल सोसाइटी की सफलता मुख्यतः थी। ऑप्शन ए एनी बेसेंट के कारण, option B colonel H S Olcott के कारण, option C sir William Crook के कारण, option D M M Malviya के कारण। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए यानी कि एनी बेसेंट के कारण। एनी बेसेंट के कारण भारत में थियोसॉफिकल सोसाइटी की सफलता का मुख्यतः थी, मुख्यतः कारण थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ बहत्तर में नेटिव मैरिज एक्ट को पारित कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो दोस्तों इसमें पूछा है नेटिव मैरिज एक्ट, ठीक है, तो इसमें बताना है कि किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो option A Debendranath Tagore, option B Ishwarchandra Vidyasagar, option C Keshav Chandra Sen, option C है केशव चंद्र सेन, ऑप्शन डी श्यामचंद्र दास। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कि केशव चंद्र सेन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए राजा राम मोहन राय का ब्रह्म समाज से स्थापना, स्वामी दयानंद, ऑप्शन बी है स्वामी दयानंद सरस्वती, तो आर्य समाज की स्थापना की थी उन्होंने, और स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की, महादेव गोविंद रानडे ने जो इसमें दिया है कि थियोसॉफिकल सोसाइटी, तो दोस्तों ये गलत है, थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना महादेव गोविंद रानडे ने की थी, तो इस अकॉर्डिंग ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? Option A madam H P Blavatsky, option B Raja Ram Mohan Roy, option C Mahatma Gandhi, option D Swami Vivekananda. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए यानी कि मैडम एच पी ब्लावेट्स्की ने थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने प्रमुख रूप से विधवा पुनर्विवाह के लिए संघर्ष किया और उसे कानूनी रूप से वैध बनाने में सफलता प्राप्त की? Option A Annie Besant, option B Ishwar Chandra Vidyasagar, option C M G Ranade, option D Raja Ram Mohan Roy. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि ईश्वरचंद्र विद्यासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, शारदा अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु कितनी निर्धारित की गई थी? ऑप्शन ए बारह <clears throat> ऑप्शन ए बारह एवं सोलह वर्ष, ऑप्शन बी चौदह एवं अठारह वर्ष, ऑप्शन सी पंद्रह एवं इक्कीस वर्ष, ऑप्शन डी इक्कीस एवं बाईस वर्ष। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि लड़की की उम्र चौदह वर्ष और लड़के की उम्र अठारह वर्ष निर्धारित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? Option A Lord William Bentinck ने, ऑप्शन बी अकबर द्वितीय ने, ऑप्शन सी ब्रह्म समाज के अनुयायियों ने, ऑप्शन डी सती प्रथा का विरोध करने वाले बुद्धिजीवियों ने। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी यानी कि अकबर द्वितीय ने राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी। तो दोस्तों इस सेशन का ये लास्ट वीडियो था, खत्म हुआ। और हमारे साथ अभी तक जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और ऐसे ही हमारे साथ हर दिन जुड़े रहिए दोपहर बारह बजे हमारे लाइव सेशन टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस में। दोस्तों हमारा नया अचीवर बैच लॉन्च हो चुका है जिसकी फ़ी है नाइन्टी नाइन रुपीज़ प्रति माह। अगर आप सभी इस पेड कोर्स को परचेस करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द दोस्तों इसको पेड कोर्स को परचेस कर लीजिए। इस समय ज्योग्राफी की बहुत ही अच्छी क्लास चल रही है शाम सात से शाम नौ बजे तक। अगर आप सभी हमारे ऐप को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो गूगल प्ले स्टोर पर जाके club ias aspirant app को इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप सभी को हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.